अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। जी स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी eight class school based assessment paper first term का सॉल्व्ड एमसीक्यूज़ और सॉल्व सब्जेक्टिव पेपर। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि डेली बेसिस पे सॉल्व पेपर, सॉल्व एमसीक्यू, सब सॉल्व सब्जेक्टिव पेपर्स मैं आप लोग के साथ शेयर करती रहती हूँ। आइए स्टूडेंट, सबसे पहले हम लोग सॉल्व एमसीक्यूज़ देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग फिर सॉल्व सब्जेक्टिव पेपर देखेंगे। सबसे पहले एमसीक्यूज़ नंबर 1 है, उसका आंसर बनता है हमारे पास सी। एमसीक्यूज़ नंबर 2 का ए, एमसीक्यूज़ नंबर 3 का बी, एमसीक्यूज़ नंबर 4 का बनता है सी। उसके बाद नेक्स्ट एमसीक्यूज़ नंबर 5 है, उसका आंसर भी हमारे पास सी हुआ है। एमसीक्यूज़ नंबर 6 है, उसका आंसर बनता है डी। आप लोग एमसीक्यूज़ पढ़ लें कि एमसीक्यूज़ क्या है और उसका आंसर क्या बन रहा है। उसके बाद आ जाते हैं जी एमसीक्यूज़ नंबर 7 की तरफ। 15 का स्क्वायर क्या होता है ये पूछा गया है जिस क्वेश्चन में, और इसका आंसर बनता है डी। उसके बाद नेक्स्ट 8 है क्वेश्चन हमारे पास, उसका आंसर बनता है सी। एमसीक्यूज़ नंबर 9 का आंसर बनता है डी और एमसीक्यूज़ नंबर 10 है, लास्ट एमसीक्यूज़ है, इसका आंसर बनता है हमारे पास बी। ये थे जी हमारे पास ऑब्जेक्टिव पेपर जो कि टोटल 15 मार्क्स के हैं। अब हम लोग आ जाते हैं सब्जेक्टिव पेपर की तरफ जो कि टोटल 35 मार्क्स का है।
जी स्टूडेंट, सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11 है, उसका ए पार्ट है जी हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11 का ए पार्ट टोटल 5 मार्क्स का, उसका सोल्यूशन आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 11 का बी पार्ट है, वो भी हमारे पास टोटल 5 मार्क्स का है, उसका सोल्यूशन भी आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। एक तरफ इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है, एक तरफ उर्दू मीडियम स्टूडेंट्स के लिए है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है जी हमारे पास, उसका सोल्यूशन भी आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं। डेली बेसिस पे पेपर्स देखने के लिए चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 का जो है हमारे पास बी पार्ट टोटल 8 मार्क्स का है, क्वेश्चन आप लोग के सामने स्क्रीन पे चल रहा है। उसके बाद 13 है, उसका क्वेश्चन नंबर ए है जो कि टोटल 5 मार्क्स का है। एक साइड पे उर्दू मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए सॉल्व है और एक तरफ इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए सॉल्व किया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं जी उसके बी पार्ट की तरफ, जिसमें एक साइड पे इंग्लिश मीडियम के लिए है और दूसरी साइड पे उर्दू मीडियम के लिए। और यहाँ पे जो लिखा हुआ है 1 मार्क्स 1 मार्क्स 1 मार्क्स, ये स्टेप बाय स्टेप बताया हुआ है कि इस स्टेप के इतने नंबर हैं, इस स्टेप के इतने नंबर हैं, वो आप लोगों ने सॉल्व करते हुए नहीं लिखने। मज़ीद बाकी तमाम पेपर्स के लिए मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और जिस सब्जेक्ट का भी आपको पेपर चाहिए हो आप कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं, मैं अपलोड कर दूँगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।